नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। काफी सारे कमेंट्स मेरे पास आ रहे हैं Covid को लेकर। ये जो नया Covid आया है ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम का विषय बन सकता है भारत के लिए, कितना बड़ा विषय बन सकता है शेयर बाजार के लिए। और आज देखो, मैं एक चीज बोलना चाहता हूं, अगर कुछ भी एक्शन हो रहा है और उस एक्शन के पीछे आपको न्यूज मिल जाती है ना, आपका मनोबल डबल हो जाता है, आपका कॉन्फिडेंस सर के पार निकल जाता है। आप कहते हो यार ये तो फैक्ट है, इसी वजह से हो रहा है, सब खत्म कर दो या सब खरीद लो। मैं एग्जाम्पल भी दूंगा, ऐसा नहीं है मैं विदाउट एग्जाम्पल बात करूं। पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये एक्चुअल में है कितना खतरनाक, ये है क्या चीज, क्या इसकी वजह से शेयर बाजार नीचे जा रहा है या जा सकता है, ये सब आपको मैं कोशिश करूंगा अपनी शॉर्ट एंड सिंपल लैंग्वेज में समझाने के लिए। पहले मैं बाजार का अपडेट दे दूं तो निफ्टी आपके लिए 26 पॉइंट नीचे है और बैंक निफ्टी 135 पॉइंट नीचे है। मार्केट हल्का नेगेटिव ट्रेंड में जोन ट्रेंड में ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। कल भी आपके लिए टॉप से नीचे आ गया था और आज भी आपके लिए टॉप से नीचे ही आ गया है। हालांकि नीचे से रिकवरी भी बहुत ही अच्छी आई है। पहले मैं आपको दो चीजें बताना चाहता हूं। वन साइडेड मार्केट भागा है आपके लिए 19,600 से, 19,600 से 21,500 होता है, पता है कितना, 900 पॉइंट। 900 पॉइंट वन साइडेड भागने के बाद अगर बाजार 200, 250, 300 पॉइंट करेक्ट हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। और ऐसा नहीं है ये जो 1000 पॉइंट भागा है, 900 पॉइंट, ये 2-4 महीने भागा है, ये आपके लिए भागता हुआ दिखा है अब 20 तारीख से लेकर अभी तक, यानी एक महीना एग्जैक्टली हुआ है और इस बीच में कोई करेक्शन नहीं आई है। एक करेक्शन जरूर आई थी 21,015 से 20,800 तक की, और फिर आप लोगों ने हाई देख लिए। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है देखो दो चीजें। पहला, बाजार गिरेगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो अतरसों। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि 20,300 से 20,600 के बीच में गैप छूटा हुआ है, तो वो गैप तो फिल होना ही होना है, चाहे उसमें आप Covid का नाम जोड़ दो या फिर कोई अलग रीजन जोड़ दो, लेकिन वो गैप फिल होगा। अब आज हो जाएगा कल होगा मेरे को नहीं पता, 22,000 पे जाने के बाद टूटेगा या फिर यहीं से टूटेगा वो मेरे को नहीं पता, वो आपको भी नहीं पता, वो किसी को नहीं पता। लेकिन Covid की अगर स्पेशली केवल और केवल Covid की बात करें तो मेरा यह मानना है कि बाजार Covid के चलते बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं कर रहा है, बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, और Covid का बिल्कुल फर्क भी नहीं पड़ेगा बाजार पे, ये मैं आपसे कह सकता हूं। Covid को गए 3 साल हो गए, सब ठीक कर दिए Covid से, नया वेरिएंट आ रहा है उससे कुछ नहीं होने वाला। एक बहुत ज्यादा कुछ प्रॉब्लम बनी तो एक शार्प इंपैक्ट 48 घंटे के लिए आ सकता है, यानी 2 ट्रेडिंग सेशन के लिए, उससे ज्यादा वो भी कुछ नहीं होगा। मार्केट में 17,600 करोड़ की एसआईपी चल रही है। एफआईआई और एफआईआई फोमो का शिकार हुए पड़े हैं कि यार हम तो कुछ ले ही नहीं पाए, पूरा बाजार भाग गया। और डीआईआई दबा के पैसा लगा रहे हैं क्योंकि उन पर म्यूचुअल फंड के रूप में बड़ा पैसा आ रहा है। वहीं रिटेल कैटेगरी लंबा पैसा लगा के बैठी है, मार्केट में आईपीओ में बड़ा एक्शन चल रहा है जिसकी वजह से बाजार में और पैसा आ रहा है। क्योंकि नोटिस करोगे आप, आईपीओ में आपका पैसा Demate Account से नहीं करता, बैंक से कटता है। बैंक से गया, Demate Account में आ गया, आईपीओ अलॉट हो गया तो, और फिर वो पैसा वहीं घूमता रहता है, विड्रॉ बहुत कम लोग कर पाते हैं। तो मार्केट में लिक्विडिटी बहुत ज्यादा है, ये गिरने नहीं देगी। अब गिरावट के दो बड़े कारण देता हूं मैं आपको।
ये तो मैंने स्ट्रेंथ बता दी, Covid के चक्कर में नहीं गिर रहा है, ये मैं आपको क्लियर कह रहा हूं। अब मैं आपको बता रहा हूं कि गिरावट अगर होती है तो किस कारण हो सकती है। पहला रीजन है कंसोलिडेशन, गिरावट नहीं कंसोलिडेशन। ये 50 पॉइंट नीचे, ये मैं कंसोलिडेशन कहूंगा भाई, गिरावट नहीं कहेंगे इसे। उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है एफ I I छुट्टी पे जा रहे हैं, ऐसा मैं फील करने लगा हूं। क्रिसमस से पहले वो चले जाते हैं एक हफ्ते पहले, और क्रिसमस आपके लिए नेक्स्ट वीक है, और फिर न्यू ईयर के बाद ही आएंगे वो। एफ I I बड़ा फ्लो लेके आ रहे थे, जिन्होंने फ्राइडे को साढ़े नौ हजार करोड़ की बाइंग करी है, पांच हजार करोड़ की फ्यूचर में खरीदारी करी है। तो ये आपको क्लियरली दर्शा रहा है कि एफ I I बड़े मूड में थे। अब आपके लिए कल डाटा क्या है, तैतीस पॉइंट तैतीस करोड़ की एफ I I ने सेलिंग या बाइंग करी है। एग्जैक्टली मैं आपको बता दूं तो सेलिंग करी है थर्टी थ्री करोड़ की, और फ्यूचर्स में उन्नीस सौ करोड़ का बेच दिया है, यानी कि वो छुट्टी पे जा रहे हैं, पैसा निकाल रहे हैं बाजार से, ये क्लियरली दिख रहा है। तो मेरे को लगता है मार्केट अब बीस पांच, इक्कीस पांच सौ नहीं पार करेगी अभी कुछ दिनों, क्योंकि एफ I I का बाइंग सपोर्ट खत्म है और वो प्रॉफिट बुक भी कर रहे हैं। ये दो बड़े कारण हैं। और एक बड़ा कारण ये भी है कि मार्केट में सब लोगों ने पैसा बना लिया है, तो एफ I I की बुकिंग के चलते और बुकिंग रिटेल कैटेगरी से भी आ सकती है, तो वो सेलिंग प्रेशर बना सकती है। और अगर आप एक और टेक्निकल टर्म्स पे जोड़ें तो वो ये हो सकता है आपके लिए कि जो मार्केट ने गैप छोड़ा है वो गैप भी फिल करने जा सकता है। अब आ जाता हूं मैं Covid पे कि Covid कितना सीरियस है। देखिए Covid के टोटल न्यू केसेस जो हो चुके हैं वो 260 हैं। India records 260 new cases and total active case हो गए हैं वो 1828। एक्चुअल में कितना सीरियस है इसके ऊपर मैं आपको बता दूं, Kerala में ये Covid के नया वेरिएंट पाया गया है जिसका नाम I think J N one आ रहा है, ठीक है जी। और ये जो Covid का केस है ना, ये 15 ट्रेवलर्स में पाया गया है। 15 ट्रेवलर्स में, जहां पे जो, जो मतलब ट्रेवल करते हैं उनके अंदर उन, उन, उनको पाया गया है, 15 लोगों में पाया गया है। और इसमें मैं आपको ये और बता दूं कि जो Kerala की health minister हैं वीना जॉर्ज जी, वो कह रहे हैं कि हमारे पास इनफ ऑक्सीजन बेड है, इनफ आईसीयू बेड्स हैं और वेंटिलेटर्स, तो वो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, बहुत सारे हैं हमारे पास, तो सबको पूरी सुविधा मिलेगी, कोई हगड़म तगड़म नहीं बचने वाला है। और उससे भी बड़ा ये बात है कि डरने की कोई, घबराने की कोई बात नहीं है, ऐसा भी उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में मेंशन किया है। तो मेरे को नहीं लगता कि इतना सीरियस होना चाहिए। भैया हमने दो दो पाँच पाँच लाख केस देखे हैं और लॉकडाउन देखा है, लॉकडाउन तो अब नहीं लगने वाला, कारोबार चलता रहेगा, तो वो रिलैक्स रहो मार्केट को लेकर। हाँ, Covid के केस बढ़ रहे हैं, वो एक चिंता का विषय जरूर हो सकता है आपके लिए मार्केट से हटकर, लेकिन आपको बाजार पे उसका असर पड़ेगा, मैं कहूंगा नहीं पड़ेगा। 48 घंटे अगर पड़ेगा भी तो मैक्सिमम वो भी वर्स्ट के सिनेरियो जब दिखेगी तो, अभी तो बिल्कुल नहीं है। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो है। तो आप अगर Covid के चलते डर रहे हो तो मत डरिए। हाँ, आपको बाकी कोई डर लग रहा है तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट बुक या फिर थोड़ा साइड में बैठ सकते हैं पैसा लेकर। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.